अच्छे कर्मों से अच्छे पुन्ने से प्राफ्ट होता कुछ परम पीता परमात्मा ने आपको एक मोखा दिया बंदे कुछ कर्म कर ले अच्छे मोख से प्राफ्ट हो जाए दोबरा जनम नहीं लेना पड़े जनम लेना दुखों का अकारण मरते दंबी किता आत्मी कि मेरे छोटे बेटे का क्या होगा यार बड़ा बदमास तारा अपने अंदर में कल लेगा आत्मी का मन मायम सच लेगा तो चोल्यासी लाग यूनी में से मानो जिवन अच्छे कर्मों से अच्छे पुन्नों से प्राप्त होता परम पिता परमात्मा ने एक मोखा दिया बंदे कुछ कर्म कर ले अच्छे मोख्च प्राप्त हो जाए दोबरा जनम निलेना पड़ा बच्पना आया जवानी यहीं उन बढ़ा पाया समय के इसाब से आत्मी निकल लेता है वो चुर्यासी लाग यूनी इसलिए बनी जो जैसे कर्म करता उसको वो यूनी प्राप्त होती है चार लाइने सुनना सु सोच सोच के सोचिये सोच सोच के सोचिये साथ क्या जाएगा अरे देखते देखते ही मर जाओगे सब यही रह जाएगा सोच के सोचिये साथ क्या जाएगा अरे देखते देखते ही मर जाओगे सब यही रह जाएगा तेरा खुद का पैदा क्या वा तुझे जला क्या आएगा किसी के अर्थी यार्थी चार हाथ दूर रहते हैं उसके परिवार के साथ में रहते हैं दूसरा नहीं जाएगा मूर्देगा फिर भी दूर रहने के बाद भी नहीं हाथे हैं तो सोच सोच के सोच यह साथ क्या जाएगा रहे देखते देखते ही मर जाओ के सब यह रहे जाएगा तेरा खुद का पैदा किया और तुझे जला के आएगा वगर प्यारा दूसरा कोई हाथ भी ने लगाएगा यह काल चक्र है चलता है चलता ही जाएगा और कल कोई और तेर आरे अकेला है फिली जायेका ये दुनिया का चक रहे प्यारे या कोई नहीं बच पाएगा जो जनमा है वो निश्चीत्मिट जाएगा तीक इस मनिश्य को अपने जीवन में कभी भगवान से ड свид Is कि भगवान माप कर देते हैं मनिश्य में में देड़ना है इस अपने पूरे करमorse यहिए रहिए उप नहीं करते हो साप कर देते हैं इसका फेसला अप करते हैं कि किसे का कुछ नहीं बिगाड़ते हैं अपनी वाणी अपनी आखो अपनी बोल अपने विचार से ही अपना इंसान भाग्य लिखता है अगर कर्म तेरे अच्छे ये किस्मत तेरी दासी है तेरा मन है सच्चा तो तेरे घर में मतरा कासी कहीं नहीं जाना है